प्रेज़ लॉड प्रेज़ लॉड प्रेज़ लॉड सच मुझ परमिश्च और महान है वो छुड़ाने वाला है प्रेज़ लॉड शास्तर कहता है कि चोर आया चोरी करने घात करने और नाश करने के लिए प्रन्तु इश मस्सी आया है हमें जीवन और भरपूरी का जीवन देने के लिए प्रेज़ लॉड हाली में हमारे भाई औरंगाबाद इस जगे सिवकाई के लिए गए थे और भाई कहते हैं कि जब वो सिवकाई के लिए जाते हैं तो हमारी कलीसिया में जो आशिरवादी तेल की शीशी मिलती है वो हमेशा अपने साथ ले जाते है ताकि परमेशर का गौरो हमारे पास्वर के दौरा कलीस्या के दौरा और उस अशिरवादी तेल के दौरा परमेशर को सारा गौरो मिले। भाई कहते हैं कि जब वो सिवकाई कर रहे थे वहाँ पर एक स्त्री थी जिसका नाम सकुबाई था जब वो पैदा हो रही थी तो उसके माबाप ने उनके किसी परमेशर को उन्होंने एक वनवस किया था वो कहते हैं वर्ड दिया था कि जब कभी भी हमारे को बच्चा होएगा हम उस बच्चे को आपको समर्पित करेगे चाहे लड़का हो या लड़की हो भाई कहते कि वो जो लेडी थी वो पैदा हो गई और उनके माबाप हर साल वो मंदिर में जाते थे वहाँ पर और उसको जो भी चड़ावा चड़ाते थे उस समय वो गले में का कुछ खून की बूंदे उसके उपर ब्लेड मार कर खून की बूंदे उस पर डाल कर वो चड़ावा चड़ाते थे ऐसे लगातार वो कहते कि 40 साल तक वो उस बंधन में थे और उसका नतीज़ा ये हुआ कि 40 साल बाद उनको जब ही वापस ही किया गया तो यहाँ पर बहुत बड़ा फोड़ा आ गया और जिसके कारण उस स्त्री का आवाज बात करना बंध हो गया भाई केती कि जब वो वहाँ पर सिवकाई कर रहे थे वो स्त्री भी वहाँ पर आई थी और जब परमेश्वर का वचन हो रहा था परमेश्वर ने उसे स्पर्ष किया और उसके उपराण जो प्रारतना हो रही थी भाई केती कि उन्होंने किवल अश्रिवादी तेल वहाँ पर लगाया जैसे ही तेल वहाँ पर लगाया परमेश्र ने वो पार्टना दौरा अश्रवादी तेल के दौरा फिर से उसकी आवाज भी आ गई भाईगैते कि यह चमतकार खेवल परमिश्वर ने उस अशिरवादी तेल के द्वारा वहाँ पर दिखाया कि सच मुझ परमिश्वर का अभिषिक्त सेवक यानि हमारे पास्टर यहाँ पर जो काम कर रहे उसका यह आशिरवाद उसका जो यह प्रचमतकार वहाँ पर भाई को देखने की मिलिया इसके लिए भा झाल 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 झाल